सभी को राम राम। आज संडे है और मैं आप लोगों को पिछले हफ्ते की ऑटोमोबाइल न्यूज़ बताने वाला हूँ। आ, हर बार की तरह, मतलब ज़्यादातर बार की तरह मैं इस बार भी लेट हो गया हूँ फर्स्ट कमेंट अवार्ड का जो विनर है उसका नाम अनाउंस करने में। लेकिन आज संडे है, मेरे पास थोड़ा बहुत समय है। ये न्यूज़ वाला वीडियो बनाने के बाद में मैं उस वीडियो पर काम करना शुरू करूंगा, तो आज शाम तक मैं नाम अनाउंस कर दूंगा और जल्दी ही उसको पाँच हज़ार रुपये का प्राइज मनी भी दे दूंगा। जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि इस चैनल पर फर्स्ट कमेंट अवार्ड चलता है, मतलब कि पूरे महीने में जितने भी वीडियोस डलते हैं उसका नोटिफिकेशन जैसे ही आपके पास आए आपको तुरंत क्लिक करना है और जल्दी से जल्दी कमेंट करना है। कमेंट चाहे कुछ भी हो, एक सिंगल डॉट क्यों ना हो, लेकिन सबसे पहली होनी चाहिए। पूरे महीने में जितनी ज़्यादा बार आपकी कमेंट सबसे पहली होगी उतनी ज़्यादा चांसेस होंगे आपके जीतने के। पाँच हज़ार रुपये का प्राइस मनी है जो आप अपने अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकते हो या फिर अमेजोन से कुछ भी आइटम ऑर्डर करवा सकते हो अपने एड्रेस पर। तो चलिए अब न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो सिट्रन ने आ, अपनी सब कॉम्पैक्ट एसयूवी सी थ्री को इंडिया में लॉन्च करने वाली है। कई बार टेस्ट करते हुए देखा गया है और अब उसने बोला है कि अगले साल ये गाड़ी इंडिया में आने वाली है। साथ ही में इसने ये भी बोला है कि हर साल ये लोग एक नई गाड़ी इंडिया में लॉन्च किया करेंगे। सिट्रन एक काफ़ी अच्छी कंपनी है, इसके पास प्रोडक्ट्स भी काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, चाहती है तो इंडिया में काफ़ी अच्छा मार्केट कैप्चर कर सकती है। लेकिन इनने शुरुआत काफ़ी बेकार करी है, काफ़ी महंगी गाड़ी से करी है और जो भी ओवर प्राइस बहुत ज़्यादा थी। आगे देखते हैं किस तरह के प्रोडक्ट लॉन्च करती है, सी थ्री की प्राइसिंग कैसी रखती है, देखेंगे। X U V seven double O, ये पिछले तीन या चार टीजर इसके आ चुके हैं और सारे के सारे टीजर में first in segment features Mahindra वाले एक के बाद एक दिखाने में लगे हुए हैं। ऐसा लग रहा है mahindra वाले कुछ बड़ा करने वाले हैं। अभी तक आप लोगों ने देखा कि XUV 700 में सेगमेंट की सबसे बड़ी पैनोरामिक सनरूफ मिलने वाली है। अभी तक आपने देखा कि इसमें आपको कस्टमाइज्ड सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं, मतलब कि अगर आप गाड़ी तेज चलाते हो तो आपके किसी अपने की आवाज़ में, जिस भी आवाज़ में आपने रिकॉर्ड किया होगा, वो आपको बोलेगा कि भाई गाड़ी धीरे चला ले, तो आप प्यार मोहब्बत में गाड़ी धीरे चलाने लगोगे। ये कस्टमाइज सेफ्टी फीचर्स में दिया हुआ है। इसके अलावा बूस्टर हेडलैम्प्स हैं, अगर आप गाड़ी तेज चलाते हो तो उसके साथ आपके हेडलैम्प्स पावरफुल होते चले जाते हैं ताकि नाइट ड्राइविंग में दिक्कत ना आए। और अब आके इन्होंने टीज किया है स्मार्ट डोर हैंडल्स। तो ये एक के एक के बाद एक पता नहीं कितने इसमें फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर्स मिलने वाले हैं और ना जाने कितने होंगे जो बेस्ट इन सेगमेंट होंगे। तो भाई ये गाड़ी कुछ कमाल करने वाली है, मुझे काफ़ी इंतजार है इसको देखने का और चलाने का। आगे बढ़े तो मैंने आपको पिछले संडे को बताया था कि XL6 का एक अपडेटेड वर्जन लॉन्च होने वाला है इंडिया में। अब जो खबर मिली है वो ये है कि अगले साल की शुरुआत में होगा और उसमें आपको 1.5 लीटर BS6 diesel engine मिलने वाला है। मतलब कि जो चीज़ मारुति वाले पहले बंद कर चुके हैं अब वो वापस से शुरू करने वाले हैं मार्केट को देखकर। तो भाई भूला भटका शाम को वापस आ ही गया, तो अच्छी बात है ये, मारुति में डीजल इंजन मिलने लगेगा तो जो लोग चले गए हैं मारुति को छोड़कर वो थोड़े थोड़े वापस आना शुरू करेंगे। बलेनो का फेसलिफ्ट भी इंडिया में आने वाला है, लेकिन इस साल तो नहीं, अगले साल आएगा। ये खबरें भी इसके साथ में ही लटकती हुई आई है।
आगे बढ़े तो नेक्स्ट जनरेशन फॉर्च्यूनर को थाईलैंड में टेस्ट करते हुए देखा गया है। हालांकि कई सारे लोगों का बोलना है कि ये नेक्स्ट जनरेशन फॉर्च्यूनर नहीं है, ये फॉर्च्यूनर का एक स्पोर्टी वेरिएंट है जिसका नाम है जी आर स्पोर्ट. लेकिन मेरा मानना है कि उसके चांसेस बहुत कम है इसके स्पोर्टी वेरिएंट होने के, क्योंकि G R sport variant performance oriented variant है ऑफ रोडिंग करने के लिए, और ये वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए स्पेशली बनाया गया है, तो बहुत कम चांसेस हैं कि ये जी आर स्पोर्ट वेरिएंट हो। इसके नेक्स्ट जनरेशन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। नेक्स्ट जनरेशन अगर ये है तो इस साल के आखिर तक इसको डेब्यू कर दिया जाएगा और 2023 के लास्ट तक जहां तक है इंडिया में ये आ जाएगी। फॉर्च्यूनर का भी हाल ही में फेसलिफ्ट लॉन्च किया गया है जिसमें इसको ओवर प्राइस कर दिया गया है। आगे बढ़ें तो skoda कुशैक जिसे अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, इसकी 2000 से भी ज़्यादा बुकिंग्स हो चुकी हैं। तो skoda की गाड़ी होने के नाते, सिर्फ पेट्रोल होने के नाते काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है कुशैक को। बुगाटी और रिमैक जो कि हाइपर कार ब्रांड्स हैं, इन दोनों ने हाथ मिला लिया है और एक नई कंपनी बना ली है जिसका नाम है बुगाटी रिमैक एलएलसी। इसमें 45% शेयर्स हैं पोर्शे के और बाकी 55% शेयर्स हैं रिमैक के। तो ये दोनों मिलकर कुछ कमाल करने वाले हैं। रेंज रोवर ईवोक को लॉन्च कर दिया गया है 64.12 लाख रुपीस में। इसमें 2 लीटर 4 सिलेंडर डीजल इंजन मिलता है जो लगभग 204 bhp की पावर जनरेट करता है और 430 एनएम का टॉर्क, मतलब कि पहले से ही ये लगभग 24 bhp powerful है। पेट्रोल इंजन इसमें पहले वाले कंटिन्यू किया गया है, 2 लीटर पेट्रोल इंजन, 250 bhp की पावर और 365 एनएम के टॉर्क के साथ। अल्ट्रोज, नेक्सॉन और नेक्सॉन इलेक्ट्रिक के डार्क एडिशंस को लॉन्च कर दिया गया है जिसमें वो कंप्लीटली ब्लैक है। जैसे कि हैरियर डार्क लॉन्च की गई थी वैसे ही इनका लॉन्च किया गया है। हैरियर डार्क का भी जो एडिशन है उसको अपडेट कर दिया गया है। किन किन वेरिएंट में मिलता है और कितना प्राइस में अंतर है वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ, तो आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। अल्ट्रोज का डार्क एडिशन आपको लेना है तो आपको तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, ये आपको एक्स जेड प्लस वेरिएंट्स में मिलेगा। नेक्सॉन का लेना है तो आपको चवालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, ये आपको X Z plus, X Z A plus, X Z plus optional, X Z plus optional automatic में मिलता है। नेक्सॉन इलेक्ट्रिक व्हीकल का लेना चाहते हैं तो आपको ये उनतीस हज़ार से तैंतालीस हज़ार रुपये महंगा पड़ेगा। एक्स जेड प्लस और एक्स जेड प्लस लक्स में ये डार्क एडिशन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। हैरियर का डार्क एडिशन लेना चाहते हैं तो ये आपको सत्रह हज़ार से अट्ठाईस हज़ार रुपये ज़्यादा पे करने पर मिलता है। X T plus, X Z plus और X Z A plus variant में ये ऑप्शन मिलता है। तो देखने में नो डाउट डार्क एडिशंस में ये गाड़ियाँ कमाल लग रही हैं, काफ़ी स्पोर्टी और प्रीमियम लग रही हैं। मैं तो कहता हूँ ले रहे हो तो ले लो। हालांकि ब्लैक को मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल होता है, अगर आप रेगुलरली अपनी गाड़ी की केयर करना जानते हो, उसे साफ सफाई रखते हो तो ब्लैक बेस्ट लगता है किसी भी कार के ऊपर, गंदा जल्दी हो जाता है। लेकिन सिट्रन सी फाइव एयर क्रॉस जो कि उनका इकलौता प्रोडक्ट है इंडिया में अभी तक, इन्होंने इसकी होम डिलीवरी शुरू कर दी है।
आ, सबसे पहला जो लॉट था सूरत, हैदराबाद और चंडीगढ़ में, वो डिलीवर कर दिया गया है। घर पहुंच के आप तो बस घर बैठे और ऑर्डर कर दो, लोग आके गाड़ी आपके दी जाएंगे। पचास शहरों में हाल फिलहाल ये सर्विस शुरू की गई है। धीरे धीरे रिटर्न वाले अपने पैर पसारेंगी। न्यू लोटस एमिरा ने को रिवील कर दिया गया है। इसमें 3.5 लीटर V6 engine मिलता है और 2 लीटर 4 सिलेंडर टर्बोचार्ज इंजन मिलता है। पावर और टॉर्क फिगर्स अभी तक रिवील नहीं किए गए हैं और ना ही इसकी इंडिया आने की कोई खबर है। न्यू BMW 2 सीरीज कूप को भी रिवील कर दिया गया है। इसमें टू लीटर सॉरी सॉरी दो तरह के पेट्रोल इंजन मिलते हैं और एक मिलता है माइल्ड हाइब्रिड डीजल इंजन। तो तीन इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। इंडिया ये आएगी नहीं आएगी नहीं पता अभी तक। mahindra ने अपनी गाड़ियों के प्राइसेस को बढ़ा दिया है। सबसे ज़्यादा प्राइसेस बढ़ाए गए हैं थार के। थार को बत्तीस हज़ार से बयानवे हज़ार रुपये, thirty two thousand to ninety two thousand rupees तक महंगा कर दिया गया है यार, मतलब इतना महंगा। अल्ट्रोस जी फोर के तैंतीस सौ रुपये बढ़ा दिए गए हैं। बोलेरो में लगभग साढ़े बाईस हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। के you we one double O में लगभग छब्बीस सौ रुपये बढ़ा दिए गए हैं। मराजो के भी लगभग छब्बीस से तीस हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। स्कॉर्पियो के सत्ताईस से अड़तीस हज़ार रुपये बढ़ा दिए गए हैं। X U V three double O के साढ़े तीन हज़ार से चौबीस हज़ार रुपये तक बढ़ा दिए गए हैं और X U V five double O में भी तीन हज़ार रुपये का इंक्रीमेंट किया गया है। तो ये प्राइसेस सिर्फ mahindra ही नहीं, हर कोई कंपनी बढ़ा रही है, क्योंकि रॉ मटेरियल महंगा हो गया है, हर चीज़ महंगी हो रही है, पेट्रोल डीजल आसमान छू रहा है और उनकी वजह से हर चीज़ महंगी होती चली जा रही है। ये इस साल हर किसी कंपनी ने तीसरी चौथी बार प्राइसेस बढ़ाए हैं। अभी आधा साल गुजरा है, बाकी आधा साल बचा हुआ है, गाड़ियां कहाँ जाएंगी पता नहीं। मैं तो डर है कहीं ऑल्टो फॉर्चुनर के प्राइसेस में मिलना ना शुरू हो जाए। बोलेरो नियो पंद्रह जुलाई को लॉन्च होने वाली है। इसके एक्सटीरियर और इंटीरियर के इमेजेस आप देख सकते हो, जिसमें आपको कुछ नया नहीं मिलेगा, क्योंकि ये T U V three double O ही है, उसका नाम बदल दिया गया है और ये बिकेगी। ये देखना आप, ये बिकेगी। landrover डिफेंडर 90 को लॉन्च कर दिया गया है। 76.57 लाख रुपए से शुरू होकर ये 1.12 करोड़ रुपए तक की मिल जाती है। इसमें 2 लीटर और 3 लीटर पेट्रोल इंजन मिलते हैं और 3 लीटर डीजल इंजन भी दिया हुआ है। bmw ने अभी हाल ही में 5 सीरीज का फेसलिफ्ट लॉन्च किया था इंडिया में और अब उसकी नेक्स्ट जनरेशन पर काम करना शुरू कर दिया है, जिसे 2024 में जाके अनवील किया जाएगा। इंडिया में शायद 25 या 26 में लॉन्च कर दिया जाए। तो भाई तेज तर्रार हो रहे हो। ford एंडेवर का base variant titanium four by two discontinue कर दिया गया है। इसकी वजह से अब एंडेवर आपको थोड़ी महंगी मिला करेगी। महंगी, महंगी मतलब प्राइसेस बढ़ाए नहीं गए हैं, लेकिन बेस वेरिएंट डिसकंटिन्यू हो गया है, तो ऑब्वियसली जो लोग बेस लेने वाले थे उनको तीन साढ़े तीन लाख रुपए और ज़्यादा खर्च करना पड़ेगा। अब ये आपको सिर्फ दो वेरिएंट्स में मिला करेगी। 33.8 लाख रुपए से शुरू होकर ये 36.25 लाख रुपए तक की मिल जाया करेगी। पिछले महीने मतलब कि जून में एंडेवर सेगमेंट किंग फॉर्च्यूनर से ज़्यादा बिकी है और मैं तो कहता हूँ डिजर्व भी करती है, वो अच्छी गाड़ी है, फॉर्च्यूनर से बेहतर गाड़ी है, बिकना भी चाहिए।
फरारी रोमा को लॉन्च कर दिया गया है 3.76 करोड़ रुपीस में। इसमें फरारी का award winning 3.9 litre twin turbocharged V8 engine दिया हुआ है, जो 620 bhp की पावर जनरेट करता है और 760 Nm का टॉर्क। इसमें 8 स्पीड डीसीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया हुआ है। स्टेलांटिस, शायद आपने स्टेलांटिस ना सुना हो। स्टेलांटिस एक ग्रुप है कंपनीज का। इस कंपनी के अंदर 14 कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज काम करती हैं, जैसे कि Fiat, Chrysler, Dodge, Maserati, Jeep, Citroen, ये सारी की सारी स्टेलांटिस के अंदर काम करती हैं। ओके, तो स्टेलांटिस का प्लान है 2030 तक इन सभी कंपनीज को सिर्फ इलेक्ट्रिक करना, ये सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाएं और बेचा करेंगी। तो आप देख रहे हो कि पूरी की पूरी दुनिया अब इलेक्ट्रिफिकेशन के ऊपर जा रही है। Jeep Grand Cherokee four XE plug in hybrid को रिवील कर दिया गया है। ये jeep की चौथी प्लग इन हाइब्रिड प्रोडक्ट है। इसकी इंजन डिटेल्स अभी तक बाहर नहीं आई हैं। इंडिया में ये लॉन्च होगी लेकिन अगले साल, इस साल नहीं। jeep मेरिडियन जो कि सेवन सीटर कंपस है, इसके इंटीरियर को टीज किया गया है। इमेजेस आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। इसमें टू लीटर डीजल इंजन मिलने वाला है with mild hybrid technology. Harley Davidson Sportster S की डिटेल्स को लीक किया गया है या हो गई हैं, जो भी कहो। अभी तक ये तो पता था कि इसमें साढ़े बारह सौ सीसी का इंजन मिलेगा, लेकिन ये 121 bhp की पावर जनरेट किया करेगा ये नहीं पता था। बाकी 13 जुलाई को इसका ऑफिशियल अनवील होने वाला है, तो अब देखते हैं ज़्यादा डिटेल्स निकल कर आ जाएंगी। फोर व्हीलर्स की तरह हीरो मोटोकॉर्प सुजुकी ने अपनी मोटरसाइकिल्स के प्राइसेस को भी बढ़ा दिया है। लगभग 3000 से साढ़े तीन हज़ार रुपये तक हर किसी गाड़ी के प्राइसेस बढ़ गए हैं। इसी तरह से रॉयल एनफील्ड ने भी क्लासिक 350 के प्राइसेस को आठ हज़ार रुपये तक बढ़ा दिया है। आठ हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, ये काफ़ी बड़ा इंक्रीमेंट होता है टू व्हीलर के प्राइसेस के हिसाब से देखा जाए तो। BMW R twelve fifty G S और twelve fifty G S adventure को लॉन्च कर दिया गया है। ये 20.45 लाख रुपीस से शुरू होकर 22.40 लाख रुपीस तक की मिलती है। आगे बढ़ें तो बेनेली 502C की प्री बुकिंग्स शुरू हो चुकी हैं। अभी तक ये लॉन्च नहीं हुई है, लेकिन बुकिंग शुरू हो गई है। दस हज़ार रुपये के टोकन अमाउंट से आप इसको बुक करा सकते हो। इसमें 500 सीसी का पैरेलल ट्विन इंजन मिलने वाला है, जो लगभग 47.5 bhp की पावर जनरेट किया करेगा और 46 Nm का टॉर्क। लगभग ये चार से पाँच लाख रुपए के प्राइस टैग में लॉन्च होगी। चाहो तो बुक करा लो दस हज़ार रुपये देके। BMW C E zero four electric scooter को भी अनवील कर दिया गया है। इसमें 8.9 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है। एक घंटा चालीस मिनट में आप इसको फुल चार्ज कर सकते हो सुपर चार्जर के साथ में, और एक बार चार्ज होने के बाद ये 130 किलोमीटर तक चलाई जा सकती है। इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल और राइडिंग मोड्स दिए हुए हैं। 10.25 इंच का बड़ा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया हुआ है। 0 टू 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को ये सिर्फ 2.6 सेकंड्स में अचीव कर लेती है और इसकी टॉप स्पीड है 120 kilometre per hour. Okay, TVS Ntorq 125 का एक सबसे महंगा स्पोर्टी वेरिएंट है रेस XP लॉन्च हुआ है 83,275 रुपीज़ में। ये वेरिएंट स्टैंडर्ड वेरिएंट से 0.8 bhp ज़्यादा पावरफुल है और 0.3 Nm ज़्यादा टॉर्की है।
इसमें दो राइडिंग मोड्स भी दिए हुए हैं, रेस और स्ट्रीट। एक तरफ आ, सभी कंपनीज अपनी गाड़ियों के प्राइसेस को बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ बजाज उल्टा बह रहा है। बजाज ने डोमिनार 250 के प्राइसेस को साढ़े सोलह हज़ार रुपये घटा दिया है। थोड़ा बहुत नहीं घटाया है, साढ़े सोलह सौ नहीं, साढ़े सोलह हज़ार घटा दिया है। तो भाई मतलब घटाया भी इतना तगड़ा, ऐसा लगता है दो तीन महीने पहले गलती से इतने प्राइस बढ़ा दिए थे और अब घटा दिए हैं। गजब। गुजरात गवर्नमेंट ने टेस्ला को 1000 एकड़ जमीन दान करने के लिए कहा है ताकि वो अपना प्लांट यहाँ लगा लें। तो भाई पहले तो इंडिया चाह रहा था कि टेस्ला वाले जैसे थे आ जाएं, और अब स्टेट चाह रहे हैं कि भाई इंडिया आ रहे हो तो हमारे यहाँ आओ पहले। skoda इंडिया के जो डायरेक्टर हैं जैक हॉलिस, इन्होंने ट्विटर पर एक यूज़र को रिप्लाई दिया। उस यूज़र ने पूछा था कि कुशैक सेफ्टी वाइज कैसी है, क्या इसकी एन सी ए पी रेटिंग्स वगैरह हैं। तो उन्होंने रिप्लाई दिया कि ग्लोबल एन सी ए पी का हम स्वागत करते हैं, वो हमारी गाड़ी का क्रैश टेस्ट करें और हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि ये काफ़ी अच्छा स्कोर करेगी सभी के सभी एक्टिव और पैसिव सेफ्टी फीचर्स के साथ में। तो इसमें कोई डाउट नहीं है, skoda की गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी अच्छी होती है। अभी तक जितनी भी skoda की गाड़ियों का क्रैश टेस्ट किया गया है सबने काफ़ी अच्छा ही परफॉर्म किया है, इंडिया में भी और ग्लोबली भी। तो मुझे भी विश्वास है कि भाई Kushaq four to five stars score कर लेना चाहिए। बाकी देखते हैं, उम्मीद तो है कि जल्दी ही दस पंद्रह दिन में कुशैक का क्रैश टेस्ट देखने को मिल सकता है। तो चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही है। अब शाम को मैं विनर वाला वीडियो आप लोगों को डालूंगा, तो हो सकता है आप विनर हो, देखिएगा ज़रूर। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।